गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट तो बच्चों, अभी तक हम लोग आपका जो नाइन चैप्टर चल रहा है, आवास तथा अनुकूलन में हमने काफ़ी चीज़ें फ़र्स्ट वीडियो में कवर कर ली थी। आज इसका सेकेंड वीडियो है। इसमें हम लोग देखते हैं आवास तथा अनुकूलन में जंतुओं में पर्यावरण के प्रति अनुकूलन। क्या चीज़? जंतुओं में जो जीवधारी हैं उनमें पर्यावरण के प्रति क्या क्या अनुकूलन, अनुकूलताएँ पाई जाती हैं, या वो उस माहौल में या वहाँ के स्थानीय पर्यावरण में कैसे अपने आप को ज़िंदा रख पाते हैं, कैसे अपना विकास कर पाते हैं, कैसे अपनी प्रजातियों को डेवलप कर पाते हैं। तो देखिए बच्चों, जंतुओं में पर्यावरण के प्रति अनुकूलन मुख्यतः यहाँ पे चार भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका जलीय अनुकूलन। कुछ क्या होते हैं बच्चों, कुछ जीवधारी ऐसे होते हैं जो कि जल में अपना निवास स्थान करते हैं और अपना जल में ही सब कुछ प्रक्रियाएं करते हैं। तो वहाँ पे इनके लिए क्या अनुकूलन पाया जा <coughs> क्या पाई जाती है, यहाँ पे देखेंगे। दूसरा है हमारा मरुस्थली, मतलब ऐसी भूमि है जहाँ पर पानी नाम मात्र पाया जाता है तथा वहाँ पर मिट्टी इतनी ज़्यादा सूखी रहती है कि वो बालू जैसे या रेतीली जैसी रहती है। तो वहाँ पर क्या अनुकूलताएं पाई जाती हैं, यहाँ पे इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे। और तीसरा है आपका वृक्षीय अनुकूलन। कुछ ऐसे जीवधारी या जंतु होते हैं जो कि अपना निवास स्थान वृक्षों पर ही बनाए रखते हैं और उन वृक्षों पर रहने के लिए उनके शरीर में या वहाँ के पर्यावरण में उनको क्या अनुकूलताएं होती हैं जिससे वो वृक्षों पर आसानी से चल सकते हैं, रह सकते हैं, अपना भोजन पा सकते हैं या भोजन यापन कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस टॉपिक में हम लोग वृक्षीय अनुकूलन में यहाँ ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। और आपका लास्ट है पर्वतीय अनुकूलन। पर्वतीय अनुकूलन बच्चों क्या होता है कि कहीं-कहीं पृथ्वी के ऐसे भाग हैं जो कि पृथ्वी के समतली क्षेत्रों से क्या है, काफ़ी ऊँचे हो गए हैं। तो ऐसे भाग जो हमारे क्या कहलाते हैं, पर्वतीय भाग होते हैं। यहाँ पर भी जीव जंतु या प्राणी भी निवास करते हैं, वहाँ पर रहते हैं, वहाँ पर अपने आप को ढाले हुए हैं। तो वहाँ पर वो कैसे रह रहे हैं, यहाँ पर उनके बारे में या उनकी अनुकूलताएं क्या हैं, यहाँ पे हमें अध्ययन करेंगे। तो देखिए पहला है जलीय अनुकूलन। क्या चीज़? जलीय अनुकूलन क्या होता है? ऐसे जीवधारी जो अपना जीवन यापन जल में करते हैं, ये जलीय प्राणी कहलाते हैं या जलीय जीव कहलाते हैं। और ये जलीय जीव जल में रहने के लिए उनके शरीर में कुछ विभिन्नताएं या कुछ विकास होता है, या कह सकते हैं उनका शरीर उस अनुरूप हो जाता है। तो देखते हैं बच्चों, ये ऐसे जो जलीय जीव हैं उनमें क्या अनुरूपताएं पाई जाती हैं। जैसे कि जल में रहने वाले जीव को जल में तैरने के लिए प्रकृति उनको पंख तथा फ्लिपर, क्या चीज़, पंख तथा फ्लिपर डेवलपमेंट हो जाते हैं, विकास हो जाते हैं, जिससे कि वो पानी में आसानी से तैर सकते हैं तथा अपने शरीर की सुरक्षा भी कर सकते हैं दूसरे अन्य जंतुओं से। तथा जल में उनको श्वसन के लिए उनके शरीर में गलफड़े विकसित होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? गलफड़े विकसित होते हैं, जिसकी सहायता से वो पानी में घुलित वायु को क्या करते हैं, घोलित वायु का श्वसन के रूप में उपयोग करते हैं। इसके बाद देखिए मरुस्थलीय अनुकूलन में क्या होता है, ऐसे जो ऐसे स्थान जहाँ पर क्या हो कि पानी की नाम मात्र ही हो, या कह सकते हैं वहाँ की मिट्टी रेतीली हो, या वहाँ के स्थान में नमी की मात्रा बहुत कम होती है। तो देखिए वहाँ पर क्या होती है, यहाँ पर गर्मी बहुत होती है। कहाँ पे? मरुस्थली, जहाँ पर रेतीला भूमि होता है या रेगिस्तान होता है, वहाँ पर गर्मी बहुत अधिक होती है और वहाँ पर बच्चों क्या होता है, पानी का बहुत ही अभाव होता है, अर्थात वहाँ पर वर्षा की जो दर है, वहाँ पर वर्षा की दर बहुत ही कम होती है। तो ऐसे स्थानों पर या मरुस्थली पर जो जीव जंतु पाए जाते हैं उनमें क्या होती है बच्चों, उनके शरीर में जैसे मरुस्थली में या रेगिस्तानों क्षेत्रों में जैसे ऊँट ही रहते हैं तो उनकी क्या होती है, लंबी लंबी टांगें होती हैं, जो उनको टांगें जो है उनको गर्म रेतों से बचाए रखती है तथा उनके जो कान होते हैं, कानों पे लंबे लंबे बाल होते हैं, गझिन बाल होते हैं, रोए होते हैं, जो कि वहाँ की रेगिस्तान की रेत को उनको काने में जाने से रोकती है तथा उनकी आँखें जो होती हैं, आँखों पे भाव होती हैं या कह सकते हैं पलके बड़े बड़े बाल होते हैं, जिससे कि उड़ने वाली रेत उनकी आँखों में <coughs> ना जा पाए। आगे देखिए, <coughs> ऊँट के ही कुबड़ क्या होता है, ऊँट को कुबड़ निकला होता है जहाँ पर अत्यधिक मात्रा में वसा संग्रहित होती है, क्योंकि जानते हैं कि रेगिस्तानों में या मरुस्थलीय क्षेत्रों में पेड़ पौधे नहीं पाए जाते, यहाँ ना कि मात्र बराबर ही पाए जाते हैं। तो वो क्या करते हैं, भोजन को इकट्ठा कर लेते हैं, संग्रहित कर लेते हैं अपने कुबड़ पर और आवश्यकता पड़ने पर उसका उपयोग करते हैं। इसी प्रकार से उनके गले में जल की थैली प्राप्त पाई जाती है, जिससे कि उस जल का उपयोग करके वो उस अनुकूल परिस्थिति में, विपरीत परिस्थिति में भी क्या करते हैं बच्चों, वहाँ पर अपने शरीर को जिंदा रखते हैं या अपने आप को जीवित रखते हैं। आगे देखते हैं वृक्षीय अनुकूलन में क्या होता है। ऐसे जीवधारी या ऐसे प्राणी जो कि अपना जीवन कहाँ पर निर्वाह करते हैं, अपना निवास स्थान वृक्षों पर बनाए रखते हैं। तो इनके लिए क्या होता है बच्चों कि ऐसे जीव जीव जंतु वृक्षों पर चढ़ने के लिए उनके शरीर मजबूत होते हैं तथा पंजे भी क्या होते हैं बच्चों, विकसित होते हैं तथा मजबूत साथ में ही रहते हैं, जिससे कि वो पेड़ पौधों पर आसानी से तेज़ी से चढ़ सकें तथा अपना निवास स्थान बना सकें तथा अपने भोजन को भी पूर्ति कर सकें। तो देखिए आगे देखते हैं हमारा चौथा है पर्वतीय अनुकूलन। कौन सा? पर्वतीय या पठारी अनुकूलन, जो कि समतलीय क्षेत्रों से क्या होते हैं, काफ़ी ऊंचाई पर होते हैं। तो ऐसे स्थानों पर भी क्या होते हैं, काफ़ी जो जीव जंतु हैं या प्राणी हैं अपने आप को वहाँ के अनुरूप ढाले हुए हैं। जैसे कि क्या होता है कि ऐसे स्थानों पर, पर्वतीय स्थानों पर बहुत ज़्यादा ठंड भी पड़ती है, तो वहाँ पर जो जीव जीव जंतु रहते हैं उनके बाल बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, उनकी त्वचा मोटी होती है, अर्थात उनकी जो खाल होती है वो मोटी होती है तथा ऐसे स्थानों पर जो जीव जंतु रहते हैं, जैसे भेड़ हैं, बकरियां हैं, कुछ ऐसी भेड़ बकरियां होती हैं जो पहाड़ों पर रहती हैं, तथा याक है, इनके जो खुर होते हैं, जो ये क्या होते हैं, बहुत मजबूत या मोटे होते हैं, जिनसे के कारण से वो इन पर्वतों पर या इन पर्वतीय क्षेत्रों पर आसानी से चढ़ सकते हैं और अपने भोजन की आपूर्ति कर सकते हैं। तो इस प्रकार से बच्चों आज आपका जो आवास तथा अनुकूलन है, यहीं पर आपका नाइन्थ चैप्टर फिनिश होता है। नेक्स्ट दिन हम लोग इस चैप्टर से संबंधित एक्सरसाइज को करेंगे। धन्यवाद।